Good morning students, हमारा आज का टॉपिक है कविता ध्वनी जो सूरेकान त्रिपाठी निराला द्वारा लिखी गई है इस कविता में कवी अपनी जीवन के माध्यम से और लोगों को प्रेणा देना चाहता है कवी कहता है कि अभी न होगा मेरा अंत अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत अभी न होगा मेरा अंत कभी कहता है कि मेरे जीवन का अभी अंत नहीं होगा क्योंकि मेरे वन अर्थार्थ जीवन मेरे जीवन में मृदुल कोमल वसंत का आगमन अभी अभी ही हुआ है अर्थार्थ मैंने अभी अभी ही अपने जीवन को अच्छे से जीना सीखा है तो अभी न होगा मेरा अंत अर्थार्थ मैंने अभी अभी आत्मविश्वास के साथ जीना सीखा है मेरे जीवन का अंत नहीं होगा और मैं अभी बहुत लोगों को अपने जीवन से प्रेरणा द फेरूंगा निद्रित कलियों पर जगा एक प्रत्यूश मनोहर वो कहते हैं कि इन हरे हरे पत्तों पर डालियों पर कलियों पर इनके कोमल शरीर पर मैं अपना स्वपन सपनों से भरा हुआ मृदुल कोमल हाथ फेरूंगा निद्रित कलियों पर इन नीद से अलसाई हुई कलियों पर पत्तों पर डालियों पर इनके शरीर पर मैं अपने सपनों से भरे हुए कोमल हाथ फेरूंगा जगा एक प्रत्यूश मनोहर और इनको संदेश दूँगा जगा कर इनको एक संदेश दूँगा किस प्रत्यूश मनोहर प्रत्यूश मतलब सुभा एक अच्छी सुभा हो गई है उसके होने का मैं इनको संदेश दूँगा अर्थार्थ इस संसार में जो भी बच्चे हैं वो अभी बहुत ही अलसाए हुए हैं उनको मैं प्रेरणा दूँगा उनको अच्छा बनाने की कोशिश करूँगा इसके बाद कभी कहते हैं पुश्प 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 से तंद्रा आलस लालच खीच लूँगा मैं अपने नव जीवन का अमरेत सहर्ष सीच दूँगा मैं वो कहते कि पुश्प पुश्प अर्थार्थ हर एक युवा पुश्प यहां प्रतीक है युवाओं का तो हर एक युवा से तंद्रा आलस तंद्रा मतलब नीद की वज़े से उत्पन हुआ आलस लालसा जो भी उनके अंदर लालच भरा हुआ है उसे मैं खीच लूँगा अपने नव जीवन का अमरेत और मेरे पास जो अच्छाईया है जो मेरा अमरेत है उसे मैं सहर्ष पूरी खुशी के साथ उनमें डाल दूँगा अर्थार्थ उनकी बुराईयों को खीच कर उनकी अंदर अपने जीवन की अच्छाईयों को मैं भर दूँगा द्वार दिखा दूँगा फिर उनको है मेरे वे जहां अनंत अभी न होगा मेरा अन्त फिर वो कहते हैं कि जो मेरे द्वार हैं अर्थार्थ जहां अनंत खुशी है, वो रास्ता, वो जीवन का पहलू जहाँ पर उनको दुख नहीं होगा, मैं उनसब को वो दिखा दूँगा, अर्थार्थ मुझे जीवन में बहुत काम करने हैं, इसलिए अभी मेरे जीवन का अंत नहीं होगा, अभी मेरा जीवन समाप्त नहीं होगा तो इस कवीता के मात्यम से कवी बच्चों को युवाओं को प्रेरणा देना चाहता है और वह कहना चाहता है कि अभी उसे बहुत लोगों को प्रेरित करना है तो अभी उसके जीवन का आंतर नहीं होगा स्टूडेंट्स इस पोयम के कुछ कोशन्स हैं जो मैं आपसे पूछ रही हूँ आप उनके आंसर्स करेंगे कवी को ऐसा क्यों लगता है कि अभी उसके जीवन का आंतर नहीं होगा कवीता की व्याक्या से समझ आही रहा है क्योंकि कवी को अभी विश्वास है कि उसके जीवन में अभी अभी वसंत आया है और उसे बहुत लोगों को प्रेरित करना है इसलिए उसके जीवन में अभी उसके जीवन का आंत नहीं होगा सेकंड कोशन है फूलों को अनंत तक विक्सित करने के लिए कभी कौन कौन से प्रियास करना चाहता है तो फूलों को अनंत तक विक्सित करने के लिए कभी उनको द्वार दिखाना चाहता है उनकी तंद्रा और आलस से को दूर खीचना चाहता है ताकि वो अपने जीवन को खुशी खुशी जी सकें कभी पुश्पों की तंद्रा और आलस से दूर हटाने के लिए क्या करना चाहता है THANK YOU STUDENTS